नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Rajarshi classes पर। मैं प्रिया आज आपके साथ यहाँ पर b.ed जो आपका 3rd semester में englishteaching है उसका यूनिट फोर्थ का जो है, आज हम इस टॉपिक को जो teaching aids and resources का है, आज हम इसके पूरे आंसर राइटिंग को कैसे लिखें एग्ज़ाम में और उसके साथ ही किन-किन तथ्यों को ध्यान रखें एग्ज़ाम में, कैसे हम पॉइंट्स को क्रिएट कर सकते हैं, कैसे इफ़ेक्टिव तरीके से हमारा आंसर होगा, इस कंप्लीट टॉपिक के ऊपर आज आपकी ये video जो है रहने वाली है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है क्वेश्चन कि जो क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आया हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या है, audio visual and technological aids promote provide a good support in teaching learning of English as a second language, discuss. तो सबसे पहली चीज़ जो हम करते हैं वो ये है कि अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्वेश्चन। जब भी एग्ज़ाम में आपसे क्वेश्चन आए तो आप सबसे पहले क्वेश्चन को एक मिनट लगाकर अच्छे से पढ़िए कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है। तो क्या है ऑडियो विजुअल, मतलब यहाँ पे आपके टीएलएम जो ऑडियो विजुअल है उसकी बात की जा रही है, एंड टेक्नोलॉजिकल एड्स। इस video के अंदर हम ये भी समझेंगे कि ये टेक्नोलॉजिकल एड्स इसने अलग से क्यों ऐड ऑन किया है। प्रोवाइड अ गुड सपोर्ट, तो ये जो आपकी चीज़ें हैं, जो आपके ऑडियो हैं, जो विजुअल एड्स हैं और जो टेक्नोलॉजी की चीज़ें हैं, ये किस प्रकार से एक अच्छा मीडियम, एक अच्छा सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं जब आप इंग्लिश को पढ़ते हैं, ठीक, जब आप इंग्लिश की teaching कराते हैं या पढ़ते हैं एज अ सेकेंड लैंग्वेज, ठीक। तो यहाँ जो एज अ सेकेंड लैंग्वेज है ये सिर्फ और सिर्फ आपको भ्रमित करने के लिए दिया गया है, क्योंकि इंडिया में चूँकि हमारे कोर्स में प्रिस्क्राइब्ड है तो इंग्लिश हम सेकेंड लैंग्वेज के तौर पर ही पढ़ते हैं, चाहे आप कहीं भी पढ़ें। क्लियर। तो मतलब पूरा डिस्कस, तो पूरा के पूरे क्वेश्चन का जिस्ट क्या है कि आपको यहाँ पे audio-visual aids क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, किस प्रकार से वो चीज़ों को करते हैं, मतलब किस प्रकार से वो लर्निंग को आपके इफेक्टिव बनाते हैं, लर्निंग में हेल्प करते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। इस कंप्लीट चीज़ के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। क्लियर। उसके बाद एक और क्वेश्चन है जो आपसे पूछा जाता है और वो है आपका use of audio-visual aids in teaching. ये भी आपका एक क्वेश्चन है। तो दोनों में से कोई भी क्वेश्चन आए, मास्टर आंसर आपका ये रहने वाला है। तो जितने भी लर्नर्स देख रहे हैं video को लास्ट तक ज़रूर देखिए, रहने वाली है video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल। क्लियर। तो देखिए किस तरीके से हमें आंसर लिखना है, तो चाहे ये क्वेश्चन पूछे आपसे, चाहे तो ऊपर वाला, आपका आंसर यही होने वाला है। सिर्फ एक और चीज़ कि जब आप आंसर को राइट कर रहे हैं, ठीक, अगर आप चाहते हैं कि आपको मैक्सिमम मार्क्स मिले, तो जैसे आप देख रहे हैं कि इस क्वेश्चन में आपका पूछा क्या है, तो इस क्वेश्चन में आपका पूछा है इसमें कि इंग्लिश को सेकंड लैंग्वेज के तौर पे आपको दिखाना, जबकि यहाँ पे यूज़ पूछा है use of audio-visual aids का। तो जब हम audio-visual aids की बात, तो जब हम audio-visual aids की बात करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान देनी है कि आपसे पूछा क्या है क्वेश्चन में, ठीक। तो चाहे ये पूछे या ऊपर वाला पूछे, जब क्वेश्चन का आंसर आप राइट करेंगे तो आंसर राइटिंग में आप उसी की हेडिंग को बनाएंगे जो आपसे क्वेश्चन में पूछा है। तो आइए बिना देर किए हम अपनी आंसर राइटिंग को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये आपकी है आंसर राइटिंग। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो ये करनी है कि आपको यहाँ पर सबसे पहला तो आपको ये बताना है कि क्वेश्चन में जब आपसे पूछे तो meaning and definition of teaching aids, तो आपको क्या करना है यहाँ पे teaching aids की मीनिंग और डेफिनेशन को आपको बताना है। तो आपको क्या करना है यहाँ पे सबसे पहले meaning and definition of teaching aids के मीनिंग लिखना है और डेफिनेशन लिखना है। तो जिनको नहीं पता teaching aids या आप उनको audio-visual aids दोनों रूपों में कह सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन आपसे दोनों पूछा है। तो चाहे आप उसको teaching aid कहें, चाहे आप उसको audio-visual aid कहें, बात एक ही है। चाहे आप उसको इंस्ट्रक्शनल एड कहें, ठीक है, बात एक ही है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो ये देखिए, जब आप teaching aid की बात करते हैं या इंस्ट्रक्शनल एड्स की आप बात करते हैं तो ये आपका एक ही चीज़ है। तो एक मिनट, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, जैसा कि मैंने बताया कि हम teaching aids को यहाँ पे सबसे पहले डिफाइन करेंगे। तो teaching aids क्या होते हैं, तो वो सभी चीज़ें जो हमारी teaching को, हमारी लर्निंग को क्या करते हैं, आपके इजी बनाते हैं, इंटरेस्टिंग बनाते हैं, इफेक्टिव बनाते हैं। ये कुछ वर्ड्स हैं जिनको आप याद कर लीजिए, क्या क्या हैं ये। तो जैसे कि आपके हो गया कि teaching को क्या बना रहे हैं, आपके इंटरेस्टिंग बना रहे हैं। तो इंटरेस्ट जो प्रोवाइड करता है पहला तो वो हो गया आपका। सेकंड आपका क्या हो जाता है कि जो इफेक्टिव बनाता है, उसको प्रभावशाली बनाता है। और उसके बाद थर्ड आपका क्या हो जाएगा, जो कि आपके teaching को क्या बनाए, ईजी बनाए, आसान बनाता है, ठीक, जो हर एक लर्नर्स की नीड तक पहुंचता है। अगर मैं कॉमन भाषा में कहूँ तो teaching aids आपने अपने लाइफ में जब आप पढ़ते हैं स्कूल में, कॉलेजेस में, तो काफ़ी बार आपने देखा होगा टीचर आपके लिए कोई टॉपिक अगर डिफ़िकल्ट है या इजी भी होता है तो आपको ला करके दिखाते हैं कोई चीज़ कि देखो ऐसी कोई चीज़ है, इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। छोटे क्लासेस में भी अक्सर हमने देखा है। तो यही आपकी क्या होती है, यही चीज़ जो है आपकी ये होती है teaching aids. अब चूँकि audio-visual aids इसका नाम इसलिए भी है क्योंकि ये ऑडियो के रूप में भी कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको दिखाई नहीं देती बल्कि सुन सकते हैं, तो ऑडियो भी हो सकती है और विजुअल भी हो सकती है, दोनों का कॉम्बिनेशन फॉर्म भी हो सकती है, ठीक। तो जब आप अपने आंसर को आप शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले आपको समझ में आया कि आपको क्या लिखना है। तो सबसे पहले जो आपको लिखना है वहाँ पे आपको teaching aids या audio-visual aids को आपको करना है डिफाइन, ठीक। डेफिनेशन आपको एक देनी है, तो मैं आपको जैसे बता रही हूँ आप वो चीज़ भी लिख सकते हैं कि teaching aids Are the equipments or tools that a teacher can uh, that a teacher can use and it help their students to learn quickly and thoroughly. Clear? तो teaching एड, उसके बाद आप एग्जाम्पल यहाँ पर दे सकते हैं कि teaching aids is as simple as a chalk board और as complex as a computer program. Okay, मतलब जो teaching एड है वो एक आपका इतना सिंपल हो सकता है जैसे चॉक होता है तो जब हम बोर्ड पर लिखते हैं वो भी हो सकता है, या फिर कोई कंप्यूटर की एक कॉम्प्लेक्स प्रोग्रामिंग, कोई भी चीज़ आपकी teaching एड के अंदर आ सकती है जो चीज़ एक लर्नर को लर्न करने में हेल्प करती है, ठीक। और एक साथ ही इसके साथ ही ये टीचर के भी काम को क्या करती है, आसान बनाती है। तो कोई भी आपकी ऐसी चीज़ teaching aids हो सकते हैं। तो teaching aids को आपने डिफाइन कर दिया। उसके बाद इस फैक्ट को आप चाहें तो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी आंसर राइटिंग में, इससे आपकी आंसर राइटिंग बहुत ही इफेक्टिव होगी। तो 20% हमको जो होता है वो सुनने से क्या होता है, समझ में आता है। 20% जो है, जो चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, हियर करते हैं, जिन चीज़ों को हम सुनते हैं तो उनको हमें रिकॉल हो पाती है। मतलब कि जो चीज़ हम जो है क्या कर सकते हैं, रिकॉल कर सकते हैं, किसके बेस पे, हियरिंग के बेस पे। तो वो कितने परसेंट है आपकी, 20% है। 20% है, जबकि 30% चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि हम देख करके क्या कर सकते हैं, देख करके हम सीखते हैं। कितने परसेंट है आपकी, 30% चीज़ें जिनको हम देख करके सीखते हैं, और 90% ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको कि मान लीजिए हम जब बोल बोल के चीज़ों को करते हैं और अगर उसका एक्सपीरियंस लेकर के उसको करके देखते हैं, ठीक, लर्निंग बाय डूइंग का जो कॉन्सेप्ट है, तब हमें 90% चीज़ें समझ में आती हैं। तो मतलब इसका क्या है कि 20% अगर आपने कोई चीज़ सुनी तो आपको याद रह जाती है, 30% आपने उस चीज़ को देखी तब आपको याद रह सकती है, और 50% अगर आपने देखी सुनी दोनों चीज़ें की तब आपको याद रहती है। अगर आपने उस चीज़ को कर ली और कह दी, बोल ले किया अपने से, तो वो आपको 90% चांस है कि वो आपको याद रहेगी। क्लियर? तो यहाँ पे आप एक, जैसे कि मेरा बॉक्स ही छोटा है, आप बड़ा सा बॉक्स बना करके उसमें लिख भी सकते हैं कि एक फेमस प्रोवर्ब है, I hear and I forget, मतलब मैंने सुना और मैं भूल गया। I see and I remember, मैंने देखा और मुझे याद रहा। I do and I learn, but जब मैंने वो चीज़ की तो मुझे वो चीज़ क्या हो गई, लर्न हो गई, मुझे वो चीज़ याद हो गई। क्लियर? तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही इफेक्टिव होगा स्टार्टिंग में ही। अब उसके बाद यहाँ बारी है अब एक आपको डेफिनेशन देने की, ठीक, कि जैसे कि क्या होता है teaching aids का। तो आप यहाँ पे जैसे मैंने लिखा है तो इंडियन एजुकेशन कमीशन के द्वारा, इसके अलावा आप किसी के भी द्वारा लिख सकते हैं, एडगर डेले का है, बहुत सारे लोगों ने दिया है कि what do you mean by teaching aids. तो यहाँ पे इंडियन एजुकेशन कमीशन जो भारतीय शिक्षा आयोग है उसका कहना है कि जो टीचिंग एड्स होते हैं ना, वो हर एक स्कूल में बहुत ज़रूरी होते हैं। टीचिंग एड्स जो होते हैं वो क्यों ज़रूरी होते हैं? क्योंकि ये स्कूल में जो क्वालिटी ऑफ टीचिंग है, जो पढ़ाने की जो क्वालिटी है, उसको इम्प्रूव करते हैं, ठीक। और एक देश में जो है शैक्षिक क्रांति जिसको हम कहते हैं उसको लाने में मदद करते हैं। That means the supply of teaching aids, ठीक, टीचिंग एड्स की जो सप्लाई है to every school is essential for the improvement of the quality of teaching. It should indeed bring to an educational revolution in the country. इसके अलावा जैसे मैंने आपसे कहा, कोई और अगर आपको याद है जो आपके लिए इजी लगे तो आप उनकी डेफिनेशन को भी क्या कर सकते हैं, यहाँ पर राइट कर सकते हैं। Clear? Edgar Dale, Carter, Carter V Good, किसी की भी आप लिख सकते हैं जिसकी आपको इजी हो। बहुत सारे आपको इजी इजी मिल जाएंगे, बट एक किसी न किसी का कोटेशन ज़रूर लिखिए, उससे आंसर आपका इफेक्टिव होगा। अब बारी आती है इंस्ट्रक्शनल एड्स की। तो इंस्ट्रक्शनल एड्स क्या होते हैं? इंस्ट्रक्शनल एड्स कहिए, audio-visual aids कहिए, एक ही बात है। Instructional aids are those aids which help the learning, ठीक, जो लर्निंग करने में हेल्प करता है, which make learning easier, interesting, ठीक। ये कुछ टर्म्स है जो आप हमेशा याद रखिए, तो ये आपको आगे तक भी काम आएंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन की, वर्गीकरण किसके एड्स की, जिसको हम पढ़ रहे हैं, या resources of teaching of English, ठीक। तो आप क्या है, resources of teaching of English, तो ये आपका जो है इसके बारे में अब हम जो है देख, तो resources of teaching of English language, ठीक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये है आपका क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन का मतलब अब हम जानेंगे कि जो एड्स हैं, जो audio-visual aids हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं, किस किस टाइप से हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। क्लियर? तो कई तरीके हैं जिसके थ्रू आप उसको क्या कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। कोई एक ऐसा नहीं है कि नहीं सिर्फ यही है। लोग क्लासीफाई करने को बहुत सारे तरीके से कर देते हैं, बट ये आपका मेजर है, ठीक। Resources of teaching of English language, चूँकि एड्स आप लिख रहे हैं और आपका सब्जेक्ट है इंग्लिश, तो कहीं ना कहीं ये कोशिश करिए कि जो आपके टॉपिक्स आप बनाते हैं ना, कम से कम वो जो टॉपिक्स आप बनाएं अपने आंसर राइटिंग के अंदर, वहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज या जो क्वेश्चन पूछा गया उसके क्वेश्चन के साथ लेकर बनाएं। तो यहाँ पर मुख्यतः तीन होते हैं, लेकिन जैसा मैंने कहा आपको और आते हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। Audio, audio aids, video aids और audio-visual aids, ठीक है। तो ऑडियो या वीडियो या ऑडियो वीडियो दोनों के रूप में। इसके अलावा आप बोर्ड्स भी कुछ लोग जो है एक और में डिवाइड कर देते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, बोर्ड। अब बोर्ड में भी आपको पता है आजकल कई प्रकार के आपके बोर्ड आ चुके हैं, जैसे कि वाइट बोर्ड और चॉक बोर्ड जो हमारा पहले से था, जिसको ब्लैक बोर्ड भी कहते हैं। फ्लैनल बोर्ड एक आया है, रोल अप बोर्ड जो रहता है वाइट और ब्लैक कलर का, जिसको रोल करके कहीं भी आसानी से लेके आ जा सकते हैं। तो ये बहुत अलग-अलग तरीके के बोर्ड्स हैं, इसको भी हम as a T L M use करते हैं, ऑडियो विजुअल कुछ और भी अलग-अलग तरीके के। तो बेसिक ये है जिसको अभी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए बहुत ईजी है।
सबसे पहले ऑडियो पे आते हैं तो ऑडियो जो आपके होते हैं वो क्या होते हैं कि which make the learning meaningful, जो कि बनाते हैं बाय हियरिंग। मतलब हमारा जो सेंस है वो कौन सा है, ईयर का यूज़ हम करके ऑडियो जो है अपने टीएलएम को मॉडिफाई करते हैं। बेस्ट अगर हमको देखना है तो किन बच्चों के लिए है, जो बच्चे देख नहीं पाते हैं। जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की यहाँ बात करते हैं तो जो बच्चे देख नहीं सकते उनके लिए ऑडियो एड्स एक वरदान की तरह है। समझ में आया? अब ऑडियो एड्स में क्या क्या आ सकते हैं, टेप रिकॉर्डर, रेडियो, लिंगुआ फ़ोन। तो आप थोड़ा थोड़ा जब आपसे सिर्फ अगर ऑडियो या विजुअल एड्स के यूजेस के बारे में बोलेगा तब तो आप इन सभी को डिटेल में आप क्या करेंगे, सबको आप डिस्क्राइब करेंगे, जो बहुत ही इजी हो जाता है। क्योंकि टेप रिकॉर्डर आप सबको पता है कि टेप रिकॉर्डर की सहायता से क्या होता है, तो मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ, इसमें कुछ उतना डिफिकल्ट है नहीं। टेप रिकॉर्डर में क्या है, हमने किसी चीज़ को रिकॉर्ड करा, जैसे हम आ, आप ही हैं, आपने अपने आंसर को या किसी चीज़ को सुना, रिकॉर्ड किया, उसको रिपीटेड टाइम्स आप सुन सकते हैं। ठीक, बच्चा जो है जो आ, अगर देख नहीं सकता तो उसको बार बार सुन सकता है। अपनी भी आवाज़ जो उसने किया, कुछ रिकॉर्ड किया, गाना या कोई भी चीज़ जो उसको हॉबी है उसको भी वो रिपीटेड टाइम देख सकता है। ठीक, प्रोनाउंसिएशन, अगर हम लैंग्वेज की बात कर रहे हैं तो लैंग्वेज में प्रोनाउंसिएशन हो गया, कहाँ पे स्ट्रेस, इंटोनेशन, इन सभी चीज़ों को आप टेप रिकॉर्डर के माध्यम से ईजिली बच्चे के अंदर सिखा सकते हैं। रेडियो, रेडियो भी आपका एक हेल्पफुल टीएलएम है जिसके माध्यम से हम अलग-अलग लैंग्वेजेस को भी सिखा सकते हैं बच्चे को, लैंग्वेज की आपकी लर्निंग इससे अच्छी होगी। लिंगुआ फ़ोन, लिंगुआ फ़ोन एक तरीके का ऐसा फ़ोन होता है जिसमें कि जिस लैंग्वेज का जो होता है, चूँकि लिंगुआ कहाँ से आया है, लिंगुआ जो आप लैंग्वेज जानते हैं, पढ़ते हैं, लैंग्वेज शब्द ही आपका लैटिन वर्ड लिंगुआ से आया है, जिसका मतलब होता है बोलना, ठीक है, जो निकला है टंग से, ठीक। तो ये लिंगुआ फ़ोन क्या है कि जिस पे आप बोलते हैं, और ये बेसिकली आपके किसके लिए ओरिजिनेट किया गया था, तो जो आपकी लैंग्वेज लेबोरेटरी होती है, जिसका कॉन्सेप्ट अभी हम आगे देखेंगे। लैंग्वेज लेबोरेटरी का मतलब होता है वो लेबोरेटरी, जैसे आपने फिजिक्स लैब सुना है, केमिस्ट्री लैब सुना है, वैसे ही आप लैंग्वेज लेबोरेटरी भी जानिए। इसका मतलब ये होता है कि ऐसी जगह जहाँ पे आपको लैंग्वेज से रिलेटेड चीज़ों को सिखाई जाती है, बताई जाती है, बुलवाई जाती है। क्लियर? तो अब नेक्स्ट आपका एड आता है, वो है वीडियो एड, ठीक। तो देखिए इसमें और भी आपके आ जाते हैं, ऐसा नहीं है आप यहाँ पे जो है लिंगुआ फ़ोन जिसको मैं कह रही हूँ, ठीक, टेप रिकॉर्डर, ये रेडियो, उसके बाद बहुत सारे हैं, ठीक। वीडियो में अब हम देखते हैं तो वीडियो को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक है प्रिंटेड और एक है नॉन प्रिंटेड, ठीक। कई कई बुक्स में आपको देखने को मिलेगा ऑडियो अलग करेंगे, वीडियो को अलग करेंगे, और एक में आपका ऑडियो विजुअल और एक में अदर मटेरियल। तो अदर मटेरियल में यही बुक्स, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स को डाल देते हैं, बट ये वीडियो में ही है क्योंकि आप उसको अपनी आंखों से देख रहे हैं, तो वो प्रिंटेड के अंदर आपका चला आएगा। क्लियर? तो अब यहाँ पे हम देखते हैं अपने प्रिंटेड वाले को। तो चलिए देखिए, प्रिंटेड में सबसे पहला आपका क्या है? बुक्स, ठीक। बुक्स जो किताबें होती हैं जिनके माध्यम से हम पढ़ते हैं तो वो तो सबसे बेस्ट होती हैं। न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर के माध्यम से बहुत सारी कटिंग्स, लेटेस्ट करंट अफेयर्स, इसके बारे में जानकारी हमें मिलती है। मैगजीन्स के माध्यम से भी हम जो है अपनी लैंग्वेज को सुधार लेते हैं। हमारी जो वोकैब का पोर्शन है वो मैगजीन्स, न्यूज़पेपर, इसके माध्यम से बहुत एनरिच्ड होती हैं। नेक्स्ट आते हैं नॉन प्रिंटेड। जो नॉन प्रिंटेड जो छपी नहीं होती है फिर भी हमें दिखाई देती हैं। ब्लैक बोर्ड, जो हमारा ब्लैक बोर्ड होता है, वाइट बोर्ड होता है, जिस पे हम काफ़ी जो है लाइफ का पार्ट जो है स्कूल टाइम में टीचर उस पर बहुत अच्छे से बताते हैं और सिखाते हैं। चार्ट हो गया, चार्ट के माध्यम से अगर कोई चीज़ बतानी है, सिखानी है, ग्लोबल वार्मिंग क्लासरूम में अलग अलग चार्ट्स लगे भी होते हैं। पिक्चर्स, जो हमारे पिक्चर होते हैं, ठीक, किसी चीज़ की सीनरी, ये सारी चीज़ें। स्लाइड्स, स्लाइड क्या होते हैं, जो प्रेजेंटेशन होता है, प्रेजेंटेशन जिसमें आपको पूरा एक जैसे ये है तो मैं आपको कंप्लीट आंसर बता रही हूँ, तो ये एज अ प्रेजेंटेशन की तरह है क्योंकि मैं इसमें अपनी ऑडियो भी डाल दिया मैंने। तो स्लाइड्स क्या है कि जिसमें आपको उस प्रेजेंटेशन का सिर्फ कुछ पोर्शन, कुछ इन्फॉर्मेशन डेपिक्ट हो, कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में बताया जा रहा है। एलसीडी प्रोजेक्टर जो आपका है, ठीक, जो आपका डिस्प्ले हो रहा है प्रोजेक्टर के थ्रू क्योंकि उसमें आवाज़ नहीं आती है। फ्लैश कार्ड्स जो हार्ड वर्ड या कुछ ऐसे टर्म्स को सिखाने के लिए टीचर यूज़ करती हैं। क्लियर। अब हम आते हैं ऑडियो विजुअल आपके एड्स पर। तो ऑडियो विजुअल एड्स पे क्या आ जाएगा, ठीक, फ्लैश कार्ड ये जो एलसीडी प्रोजेक्टर है इसमें आपका एक ओएचपी भी आप चाहें तो लिख सकते हैं। ओएचपी क्या होता है, ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है, आप इसका यूज़ भी कर सकते हैं। क्लियर। तो अब यहाँ पे हम आते हैं ऑडियो विजुअल पे। तो ऑडियो विजुअल में देखिए हमारे क्या है, तो पहला है मोशन पिक्चर, जो चलने वाली पिक्चर्स होती हैं, टीवी टेलीविज़न हो गया, कंप्यूटर हो गया। तो ये आपके audio-visual aids हैं, इनको आप बिल्कुल अच्छे से याद करके जाइएगा। क्लासिफिकेशन ऑफ एड्स और resources of teaching of English language. तो ऑडियो विजुअल और ऑडियो विजुअल आपके तीन मेन होते हैं, मेजर होते हैं। इसके अलावा आपको जितना पता है आप उसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम आते हैं characteristics of audio visual aids. अब देखिए आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा था, क्वेश्चन में ये पूछा गया था आपसे कि किस तरीके से जो इंग्लिश लैंग्वेज आप सेकेंड लैंग्वेज के तौर पे पढ़ रहे हैं उसके लिए टीएलएम गुड सपोर्टिव का काम करता है, उसको सपोर्ट करता है, उसको हेल्प करता है। तो जब आप यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स लिख रहे हैं किसकी, audio-visual aids की, तो आपका हेडिंग होगा characteristics of audio visual aids help in teaching of English as a second language. समझ में आ रहा है हेडिंग आपको मैं किस तरीके से बता रही हूँ? तो ये हेडिंग जब आप लिखते हैं और उसको हाईलाइट करेंगे आप अच्छे से, तो तब आपका आंसर इफेक्टिव होगा और जो एग्जामिनर है उसके क्वेश्चन के डिमांड के अकॉर्डिंग होगा। तो मिनिमाइज वर्बलिज्म, तो अब यहाँ पे सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि ये क्या कर रहा है, वर्बलिज्म को क्या कर रहा है आपके मिनिमाइज कर रहा है।
सो वर्बलिज्म को क्या कर रहा है, ख़त्म कर रहा है, कम कर रहा है। सो वर्बलिज्म यहाँ पे क्या है, वर्बल जिसको हम कहते हैं बोलना, तो क्यों वर्बलिज्म को इसने कैसे कम किया, तो ये जान लीजिए कि वर्बलिज्म एक तरीके से जैसे होता है ना कि जैसे यहाँ कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, अब आपको मैं इन्हीं चीज़ों को रिपीटेड बता रही हूँ कि देखो यही चीज़ है, और जब आपसे एग्जाम में पूछे तब आप यही एकदम लिख के आना, तो ये वर्बलिज्म है, ठीक, जो कि गलत है। इससे रोट मेमोराइजेशन को बढ़ावा मिलता है। तो ये audio-visual aids जो है इसको कम करते हैं, क्योंकि जब बच्चा कोई नई चीज़ को देखता है तो वो उसको अपने जो है आधार पे उस चीज़ की क्रिएटिविटी लगाता है और उसको अपने आधार पे बताता है, बोलता है। तो कहीं ना कहीं वर्बलिज्म इससे क्या होता है, आपका डिस्करेज्ड होता है, ठीक। तो अब इसके बाद नेक्स्ट आप नाउ आपका नेक्स्ट क्या है, पर्पसफुल teaching. पर्पसफुल teaching का मतलब क्या है कि आपकी जो टीचिंग है वो क्या होनी चाहिए, इसके थ्रू audio-visual aids के थ्रू पर्पसफुल बनती है, इफेक्टिव बनती है। एक्यूरेसी, इससे जो टीचर है उसको भी बहुत सहायता मिलती है कि उसके ऑब्जेक्टिव्स जो उसने बनाए हैं उसको प्रॉपर तरीके से बच्चों को समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ठीक। तो रिजल्ट्स भी अच्छे आते हैं। मोटिवेशन, बच्चों में भी इस चीज़ का खासा मोटिवेशन रहता है कि आज टीचर कौन सा टीएलएम यूज़ करने वाले हैं, आज हम कौन से नए वर्ड्स को सीखेंगे, आज किस प्रोनाउंसिएशन के ऊपर बात करेंगे, कैसे उसको हमें प्रोनाउंस करना है। तो इससे बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। रियलिज्म, बच्चे को रियलिटी से संबंधित वो चीज़ें मिलती हैं, क्योंकि जो टीएलएम बनता है वो कहीं ना कहीं उसके आउटर वर्ल्ड, जो बाहरी समाज होता है, उससे ही लाकर बनाया जाता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं ऑब्जेक्टिव्स। तो देखिए चूँकि आपका ऑलरेडी जो है ये काफ़ी लेंदी जा रहा है, तो अब मैं इसको थोड़ा जल्दी जल्दी करूँगी और आप इसको आसानी से जो है समझ पाएँ। तो ऑब्जेक्टिव्स देखिए, अब हम देखते हैं ऑब्जेक्टिव जो है audio-visual aids का सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये देखिए डेवलपमेंट। डेवलपमेंट किसका डेवलपमेंट, बच्चे का, जो बच्चे का होलिस्टिक डेवलपमेंट है, ठीक है, उसके मेंटल एबिलिटीज़ का, उसके जो है किस प्रकार से उसके क्रिएटिव एबिलिटीज़ का, क्रिएटिव थिंकिंग का, डाइवर्जेंट थिंकिंग का, ठीक, जो ये उसकी सोच है किस प्रकार से प्रॉब्लम सॉल्व करे, ये सारी चीज़ें जो है इसका जो है ऑब्जेक्टिव होता है। किस प्रकार से वो अपने आप को एज अ पर्सन, अपनी पर्सनालिटी को और क्या करे, इंक्रीज़ करे, बेहतर बनाए। इंटरेस्ट, टीएलएम के हेल्प से हम बच्चे के अंदर इंटरेस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। Connectivity with the outer world, child can connect with help of TLM. Clear. Now teaching learning material, तो यहाँ पे जो टीचिंग का प्रोसेस है वो आपके इफेक्टिव होता है with the help of TLM, and this is one of the major objective of TLM. तो जब आप ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं टीएलएम का इन teaching लैंग्वेज इंग्लिश, तो उस केस में जो टीचिंग का प्रोसेस है उसको इफेक्टिव बनाने में जो audio-visual aids हैं it helps a lot. Children को एक्टिव रखने में, क्लास में पार्टिसिपेटिव बनाने में टीएलएम का एक बहुत बड़ा योगदान होता है।
लैंग्वेज स्किल्स को बढ़ाने में जो आपके लैंग्वेज स्किल्स हैं, तो लैंग्वेज स्किल्स कितने हैं हमारे पास? चार लैंग्वेज स्किल्स हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, जिसको हम एल एस आर डब्ल्यू के नाम से जानते हैं। तो लिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, चार लैंग्वेज स्किल्स जो हैं इसको प्रमोट करने में ठीक आपकी जो टीएलएम है उसका बहुत बड़ा योगदान होता है। अब हम यहाँ पे देखेंगे need and importance of audio visual aids aids. जितने भी लर्नर्स इसको देख रहे हैं तो आप इस चीज़ से बिल्कुल फ्री रहिए कि आपके यूनिट फोर से जो दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो आपके टेस्टिंग और इवेल्युएशन वाले बनेंगे और एक audio-visual aids जो रिपीटेड क्वेश्चन है आना ही आना है। अगर आप इस कंप्लीट video को देख लेते हैं एक से सिर्फ दो बार, तो आप इसके आंसर को बिल्कुल फ्रेमिंग प्रॉपर तरीके से क्या-क्या लिखना है आप निश्चित ही बहुत ही अच्छा आंसर लिख कर आएंगे। इसलिए मैं इसको थोड़ा डिटेल में भी बता रही हूँ एक एक चीज़ को आपको, ताकि जिन बच्चों ने नहीं भी पढ़ा है कभी उन बच्चों को भी एक बार में ये समझ में आ जाए। ठीक, तो देखिए अब हम नीड और इम्पोर्टेंस देखते हैं। तो जब आप नीड और इम्पोर्टेंस लिखें तो सबसे पहले आप यहाँ पे कोठारी आयोग का जो है नाम देंगे और कोठारी आयोग का नाम दे करके आप यहाँ पे लिखेंगे observe the need of teaching aids for the improvement of quality of teaching. Quality of teaching को अच्छा बनाने के लिए, बेहतर बनाने के लिए इन्होंने जो टीचिंग एड्स है उसके नीड को रियलाइज़ किया। तो सबसे पहला जो है वो क्या है, मैक्सिमाइज नॉलेज। नॉलेज को क्या करना, मैक्सिमाइज करना, मतलब कि जो बच्चे का ज्ञान है उसके ज्ञान में क्या करना, बढ़ाना। और लेकिन वो ज्ञान ऐसा ज्ञान नहीं होना चाहिए। तो गांधी जी का कोटेशन यहाँ आप देंगे थ्री आर से थ्री एच। थ्री आर से थ्री एच क्या है, गांधी जी का कहना है कि रीडिंग, राइटिंग, अर्थमेटिक को छोड़ करके हमको किसकी तरफ जाना है, थ्री एच की तरफ जाना है। थ्री एच क्या है, थ्री एच है आपका हैंड, हार्ट और आपका हेड। ठीक, हाथ और आपका जो हार्ट है, दिल, और जो आपका दिमाग है, हेड, इन ती, तीन चीज़ों का आपको क्या करना है, यूज़ करके बच्चे की लर्निंग को और भी इफेक्टिव आपको क्या करना है, बनाना है। क्लियर। तो अब थर्ड है आपका एक्सपीरियंस। जब एक्सपीरियंस की हम बात करते हैं तो एक्सपीरियंस में आप देखेंगे कि आपका क्या है कि इम्पोर्टेंस क्यों है, बच्चा खुद से हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस करके चीज़ों को सीखे। अब यहाँ पे जो आपने सबसे पहले पेज पे अपना लिखा था कि I do and I forget, जो उसने किया था कि मैंने सुना और मैं भूल गया, I hear and I forget, I see and I remember, but I do and I learn. तो जो जब बच्चा करेगा, जब डूइंग की जहाँ बात होगी, जब जहाँ बच्चा चीज़ों को करके देखेगा, तो जहाँ पे डूइंग की बात आएगी वहाँ पे वो सीख जाएगा, क्योंकि उसके हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस हो रहे हैं। क्लियर। तो यहाँ पे साइंटिफिक एटीट्यूड का उसके क्या हो रहा है, विकास हो रहा है। इसलिए ज़रूरत है हमको टीएलएम की। बच्चा किसी चीज़ को यूं ही एक्सेप्ट न करे, तर्क लगाए, लॉजिक लगाए, सिर्फ रटने की आदत न डाले। इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए प्रत्येक बच्चा, हर बच्चे को देखकर नहीं सीखा जा सकता है, हर बच्चा देखकर सीख नहीं सकता, हर बच्चा सुनकर सीख नहीं सकता, हर बच्चा जो है सबकी अलग-अलग डिमांड्स हैं, तो उन सबकी डिमांड्स को कैटर करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि क्लास में वैरायटी ऑफ थिंग्स जो है टीचर प्रेजेंट करे फॉर इफेक्टिव लर्निंग।
इफेक्टिव एंड इंटरेस्टिंग लर्निंग के लिए भी आपके ये बहुत ज़रूरी है। Next is your active member in the classroom, और क्लासरूम में डलनेस को, ठीक कि टीचर सिर्फ पढ़े जा रहा है और बच्चे बोरियत के मारे उड़े रहे हैं कि हाँ कुछ भी बता रहे हैं टीचर, ठीक। अब इसके बाद आप एक टीचर मेड एड्स आप इसको बना सकते हैं डायग्राम के तौर पे, जैसा कि मैंने पहले भी जब मैं आंसर राइटिंग बता रही हूँ कि बीएड में कैसे करें कि आप सबसे अच्छे नंबर लेकर आएँ, तो वहाँ भी मैंने बताया कि आपको अपने लॉन्ग आंसर में तो एक ना एक फिगर को ज़रूर रखना है। इसके अलावा भी दो चार फिगर जैसे जो आपका ऑडियो विजुअल जो आपने क्लासिफिकेशन किया है वो भी आपका एक ट्री डायग्राम के माध्यम से आप बताएंगे। ये भी आप कर सकते हैं कि टीचर मेड एड्स, तो इस तरीके से आप दिखा सकते हैं कि ये जो है टीचर मेड एड्स है जो टीचर खुद से बना सकता है और इसका यूज़ कर सकता है। तो क्या क्या है, फ्लैश कार्ड्स एक के बाद एक दिखा रहा है, picture, chart, model, black board sketches, ये सारी चीज़ें टीचर बिल्कुल अच्छे से कर सकता है और दिखा सकता है। इलेक्ट्रॉनिक एड्स में भी आप डाल सकते हैं, इसको भी आप with the help of figure बना सकते हैं। O H P overhead projector, tape recorder, lingua phone, radio, television, ये वो हैं। अब अपने क्वेश्चन के उस पार्ट को याद करिए कि जहाँ पे ऑडियो विजुअल के साथ उन्होंने टेक्नोलॉजिकल एड्स को भी इंक्लूड किया था। तो क्योंकि टेक्नोलॉजी को यूज़ किया था उन्होंने क्वेश्चन में, तो आपको बहुत ज़रूरी है कि आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों का आप अपने आंसर में जिक्र करें। क्लियर? तो इलेक्ट्रॉनिक एड्स में आप इनका नाम देंगे। अब उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो है प्रोग्राम लर्निंग है, बहुत ईजी, मैं आपको समझा देती हूँ, आप समझ जाएंगे। ये इसके जो है फाइव स्टेप्स हैं, वैसे तो कई स्टेप्स कहिए इसको या प्रिंसिपल्स कहिए, वैसे तो छः सात हैं, बट मैंने इसको फाइव में जो है शॉर्ट किया है। ये एज शॉर्ट एज है। आपको लिखना है प्रोग्राम लर्निंग, इसको एसोसिएट आप कर सकते हैं स्किनर का जो ऑपरेंट कंडीशनिंग की थियरी है उसके साथ, स्किनर की जो ऑपरेंट कंडीशनिंग की थियरी है। क्लियर? तो जो स्किनर ने दिया था उसी के साथ हम इसको एसोसिएट करते हैं। तो इसमें जो प्रिंसिपल्स हैं, मैं आपको ये प्रिंसिपल्स को एक्सप्लेन करती हूँ। प्रिंसिपल ऑफ स्मॉल स्टेप्स, सबसे पहले इसमें छोटे-छोटे स्टेप्स में बच्चे को सिखाया जाता है। प्रिंसिपल ऑफ एक्टिव रिस्पॉन्स, और जैसे ही जब बच्चा पहले को पार करेगा कि पहला उसको कुछ छोटा बताया गया, उसके आधार पर उसको क्वेश्चन पूछा गया, मतलब एक्टिव रिस्पॉन्स चाहिए बच्चे का। जब तक बच्चा वो रिस्पॉन्स देगा नहीं तब तक वो कंप्यूटर जो है वो आगे बढ़ने वाला नहीं है। इमीडिएट कंफर्मेशन, अब तुरंत ही उस चीज़ का जो बच्चे ने रिस्पॉन्स किया उसका कंफर्मेशन आ जाता है कि आपका सही है कि नहीं सही है। सेल्फ पेसिंग, सेल्फ पेसिंग का मतलब क्या होता है कि खुद के उसके सहायता पे कि जिस हिसाब से आपका रिस्पॉन्स है, जिस हिसाब से आपकी गति है, सेल्फ जो है आपकी स्वयं आत्मगति है, उसके अनुसार आपकी लर्निंग होगी। और स्टूडेंट टेस्टिंग, अब एक एग्जाम्पल के तौर पे आप इसको एक्सप्लेन कर देते हैं, मैं आपको बता देती हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपने, आपको कोई एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया, सबसे पहले प्रोग्राम लर्निंग कंप्यूटर में आप कर रहे हैं, तो आपको चार लाइन का एक पैराग्राफ दिया गया, वो क्या है, स्मॉल स्टेप, बहुत बड़ा नहीं दिया गया, छोटा दिया गया।
अब उस पर आपको क्वेश्चन पूछा गया कि चलिए ये बताइए उसी से रिलेटेड क्वेश्चन नंबर वन, तुरंत आपको उसका रिस्पॉन्स देना है, उसको पढ़ लिया आपने, समझ लिया, अब आपको रिस्पॉन्स करना है। अब आपने टिक कर दिया कि भाई मेरा तो आंसर डी है, तो ये तुरंत क्या कर देगा, कंफर्म कर देगा। तो कंफर्मेशन कर देगा कि आपका आंसर सही है कि गलत है, इसने टिक कर दिया। फिर पता लगा कि नहीं आपका आंसर तो गलत है क्योंकि आंसर बी सही है। तो सेल्फ पेसिंग, फिर आपको नहीं आया, फिर आप वापस से अपने जो है पैराग्राफ पे जाएंगे, उसको देखेंगे, वापस से पढ़ेंगे, फिर आंसर वापस से टिक करेंगे। इस तरीके से सेल्फ पेस के साथ आपकी टेस्टिंग होते हुए प्रोग्राम लर्निंग आपको सीखने का मौका देती है। तो सेम इसी तरह हम लैंग्वेज को अगर लें तो लैंग्वेज के केस में आप एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं, तो लैंग्वेज में आप बताएंगे किस तरीके से अगर हमसे कोई प्रोनाउंसिएशन, कोई पैराग्राफ दे दिया गया रीड आउट करने को, तो उस वो एक बार आपको पढ़ के सुनाएगा, अब आपको उसको पढ़ना है, आपने कहाँ कहाँ गलत पढ़ा वो आपको बताएगा, फिर आप उसको दोबारा पढ़िए, तब तक वो आगे नहीं बढ़ेगा जब तक आप उस चीज़ की कंप्लीट प्रोनाउंसिएशन, स्ट्रेस, टोन कहाँ कैसे उतार चढ़ाव है, तब तक वो जो है आपका करता रहेगा। क्लियर? अब इसके बाद हम देखते हैं next language laboratory. Language laboratory जो मैंने आपको बताया था लिंगुआ फ़ोन से कनेक्टेड था, क्योंकि लिंगुआ फ़ोन आया ही इसलिए था कि लैंग्वेज जो है लेबोरेटरी धीरे धीरे उसका विकास किया जाए और लोगों की लैंग्वेजेस को चेंज किया जाए। क्योंकि आप देख सकते हैं कि पहले इंग्लिश कुछ और थी, आज की इंग्लिश कुछ और है, और शायद आने वाले टाइम में इंग्लिश कुछ और ही हो। मतलब कि जो प्रोनाउंसिएशन है, कई ऐसे प्रोनाउंसिएशन है जो लिखे कुछ और जाते हैं, बोले कुछ और जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें चेंज भी होती रहती हैं। ठीक, तो ये कम्युनिकेशन स्किल्स को आपको बेहतर करती है। इसके बाद अब आते हैं कॉल। ये वो कॉल नहीं है जो फ़ोन कॉल हम करते हैं। CALL stand for computer assisted language learning. क्या है? Computer assisted language learning. ये टेक्नोलॉजी वाले आपके उसमें है, तो इसको भी आपको आपके आंसर में देना ही देना है। तो कॉल जो है ये क्या करता है, इंट्रोड्यूस करता है इंग्लिश स्पीच, साउंड, एसेंट। ठीक, क्या क्या है? स्पीच, साउंड, एसेंट, किस उसमें बोलना है, स्ट्रेस, रिदम, इंटोनेशन। ठीक, इसके साथ ही जो कॉल है आपका कंप्यूटर असिस्टेड जो लैंग्वेज लर्निंग है, एक आपका कार्ट भी होता है, सी ए एल टी। अगर इसने सी ए एल टी लगा दिया तो कंप्यूटर असिस्टेड लैंग्वेज teaching हो जाता है, वो टीचर्स के लिए है। क्लियर? और कॉल क्या है, बच्चों के लिए, कैसे आप लैंग्वेज को लर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने रिस्पॉन्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं, वापस से सुन सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं और गलतियों को भी पहचान सकते हैं। ये इस कॉल का फ़ायदा होता है। ये भी जो है आपके टीएलएम के ही है। क्यों? क्योंकि ये इंडिविजुअल बच्चों पे फोकस कर रही है और बच्चों के लिए एज अ ये क्या है, एक एड्स के रूप में हम देखते हैं। क्लियर? अब यहाँ पे देखिए, यही आपसे क्वेश्चन में पूछा था तो मैंने यहाँ पे कंप्लीट हेडिंग के रूप में आपको लिखकर दिखा भी दिया कि use of audio visual aids and technological aids in teaching of English. तो audio-visual aids और टेक्नोलॉजिकल एड्स का यूज़ क्या-क्या है, तो वैसे तो तमाम यूज़ हैं, तो आप जो यूज़ लिखेंगे वो सबसे पहले ना आप फोर स्किल्स जो आपके हैं इसके ऊपर आप लिखेंगे कि जो आपके चार स्किल्स हैं कौन-कौन से हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग। पहला पॉइंट आपका इन्हीं का होगा, एल एस आर डब्ल्यू। अब आप इसकी एक एक करके पहले उपयोगिता बताएंगे कि लिसनिंग जो बहुत आज के समय में बताऊं तो लिसनिंग सबसे डिफ़िकल्ट काम है, क्योंकि कोई किसी को सुनना ही नहीं चाहता है। तो इससे क्या है कि सुनने से बच्चों, लर्नर्स की प्रोफिशिएंसी लेवल बढ़ती है। स्पीकिंग, बोलना, पहले के टाइम में था कि वो लोग, हम सिर्फ ट्रांसलेशन को देखते थे कि हमको आती है, बट आज के टाइम में स्पीकिंग इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ग्लोबल वर्ल्ड से आप कनेक्ट कर रहे हैं, ग्लोबली आप बात को समझ रहे हैं, तो इसलिए लैंग्वेज के साथ कम्युनिकेशन को जोड़ा गया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रीडिंग आपको आनी चाहिए ताकि आप ग्लोबल चीज़ों को भी समझ सकें, देख सकें, अपनी चीज़ें उन तक जो है इन्फर कर सकें। राइटिंग एक अट्रैक्टिव और, अ, जो है अच्छा तरीका होता है अपनी बात दूसरे तक पहुंचाने की। पिक्चर के माध्यम से टीचर इस चीज़ को बच्चे को दिखा सकता है कि अच्छा इस पिक्चर है इसकी, जैसे पिक्चर कंपोजिशन जो हम पढ़ते हैं, तो शुरुआत से ही बच्चे की राइटिंग को इफेक्टिव बनाने के लिए टीचर जो है इसमें हेल्प कर सकता है। इन द लास्ट जो मैं बात करूं तो आपको जो है अब यहाँ पे क्या करना है अपने आंसर के, तो आपको यहाँ पे कंक्लूजन का जो पॉइंट है आपका उसको आपको लिखना है। तो स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन वाला पार्ट और एंडिंग में कंक्लूजन वाला पार्ट बिल्कुल मत भूलिए। तो एंडिंग जो आपको दिया है कि English as a second language और उसमें अलग-अलग जितने आपने पॉइंट्स ऊपर हेडिंग में बनाए हैं ना, इन सारे के सारे पॉइंट्स को अपने कंक्लूजन में एक पैराग्राफ के रूप में लिख दें और आपको अलग से कंक्लूजन ड्रॉ आउट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक, सो लर्नर्स आपको मेरी ये video कैसी लगी आप ज़रूर बताइए। ठीक, और इसके साथ ही जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, मिलते हैं अगली video में। इसके साथ ही मैं एक बार आप अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप इसको ले सकते हैं। ठीक, I hope कि आपने video के उसमें ले लिया होगा स्क्रीनशॉट भी। ठीक, अगर आपको कोई डाउट रह गया हो तो आप हमको कमेंट करके बता दें। इसके साथ ही video को लाइक ज़रूर कर दें जाने से पहले, और पहली बार अगर Rajarshi classes पर विजिट कर रहे हैं तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ध्यान से कर दें। That's all, thank you.